हेलो फ्रेंड्स, आज से हम शुरू करने वाले हैं practice series junior aided school exam के लिए और इसमें हम टॉपिक लेने वाले हैं मापन, ठीक है, यूनिट्स एंड डायमेंशंस की टॉपिक लेंगे और इस टॉपिक से क्वेश्चन भी आने वाले हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है और फिजिक्स का पहला टॉपिक है। अगर साइंस की बात करें तो साइंस का प्रैक्टिस सेट हम आज से शुरू कर रहे हैं, तो उसमें अभी तक हमने आपको मापन, जैसे फिजिक्स का टॉपिक हमने कोई भी अभी तक नहीं पढ़ा है, तो इसे हम प्रैक्टिस सीरीज के तौर पे हम शुरुआत करने वाले हैं। तो आज हम मापन को देखते हैं। सबसे पहले पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं और क्वेश्चन के माध्यम से हम सबको सीखते चले जाएंगे, ठीक है। ऐसे अलग से पढ़ाना फिर आपको क्वेश्चन कराना, तो हम पहले क्वेश्चन लेते हैं और क्वेश्चन के साथ एग्जाम्पल के साथ हम आपको बताते चलेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। वैसे यह जो टॉपिक है ना, हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जितने भी एग्जाम्स आगे आने वाले हैं सबके लिए एग्जाम, मतलब जितने भी वन डे एग्जाम है सबके लिए इंपॉर्टेंट है। तो यह सोच के मत पढ़ना कि बस जूनियर एडेड के लिए पढ़ रहे हैं फिर तो भूल जाएंगे, जैसे कि नाइन टेंथ में पढ़े, क्योंकि यह टॉपिक जो है ना वह नाइन्थ और टेंथ का ही है, तो उस समय पढ़े और भूल गए। और नाइन टेंथ भी नहीं, एट्थ का टॉपिक है ये, तो उस समय पढ़े और भूल गए। अगर नहीं भूले होते तो आज याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इस तरह से पढ़ना है कि अब ये दोबारा नहीं भूले, क्योंकि आगे जितने भी एग्जाम्स आएंगे, जब तक आप एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर लेते हो कोई, तब तक कुछ भी साइंस में भूलना नहीं है, उसको हमेशा के लिए याद रखना है। एग्जाम हो जाए उसके बाद तो पढ़ाना है, तो फिर तो भूलोगे नहीं, लेकिन जब तक एग्जाम नहीं हो जाते हैं आपके, तब तक आप इसको बिल्कुल नहीं भूलोगे, हमेशा याद रखोगे, यह सोच के पढ़ना है, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं हम सबसे पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, वे भौतिक राशियां जिनमें केवल एक्स होती है और वाई नहीं होती है उन्हें अदिश राशियां कहते हैं। अच्छा, इस बार मैं आपके लिए सारे क्वेश्चन हिंदी में लेके आई हूँ, क्योंकि जितने भी मैंने वीडियोज बनाए आपने हर बार ये कहा कि मैम हिंदी में बताइए, हिंदी में बताइए। तो फिजिक्स तो मैं टोटल हिंदी में लेके आई हूँ, केमिस्ट्री भी मैं कोशिश करूँगी हिंदी में ही लेके आऊँ, लेकिन देखो जूलॉजी और बॉटनी की बात होती है जब बायोलॉजी की ना, तो वहाँ पे कुछ ऐसे टर्म्स होते हैं कि अगर हम हिंदी में समझाएं तो मुश्किल हो जाएगी आपको समझना। इंग्लिश वहाँ के लिए बेटर होती है, जबकि अगर फिजिक्स और केमिस्ट्री की बात करें तो हिंदी आपके लिए बेटर होती है। तो यहाँ पर हमने हिंदी के टॉपिक्स, मतलब पूरा हिंदी ही है, आराम से आप समझ सकते हो, ठीक है। जहाँ दिक्कत होगी बता देना, इंग्लिश में समझा देंगे फिर। तो क्वेश्चन के माध्यम से समझते हैं। सबसे पहला है, यहाँ पे शुरुआत हम राशियों की कर रहे हैं, सदिश राशियाँ और अदिश राशियाँ। लेकिन राशियाँ जानने से पहले एक चीज़ हमें जाननी होगी, इस क्वेश्चन में आगे बढ़ने से पहले हमें कुछ जानना होगा। जो मापन है, जो मूल मापन है, वो पैमाने कितने हैं? सात। कितने हैं? सात हैं, ठीक है। और वे सात कौन कौन से हैं? सबसे पहला है लंबाई, ठीक है, और लंबाई का मात्रक क्या होता है? मीटर।
दूसरा जो मूल मात्रक है मैं उनकी बात कर रही हूँ। पहला है लंबाई, दूसरा क्या है द्रव्यमान, ठीक है, द्रव्यमान, और इसका मात्रक क्या है किलोग्राम, ठीक है। तीसरा क्या है समय। यह सबसे पहले के मात्रक जो थे यह तीन थे, बाद में क्या सात। तो समय का मात्रक क्या होता है सेकंड। तीसरा, चौथा है ताप, ठीक है, टेम्परेचर, और उसका मात्रक क्या होता है केल्विन होता है। उसके बाद क्या आता है विद्युत धारा यानी करंट, और उसका जो विद्युत धारा है, विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है एम्पियर होता है। उसके बाद आती है ज्योति तीव्रता। ज्योति तीव्रता यानी कि लाइट इंटेंसिटी। ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या होता है कैंडेला होता है। और सातवां और अंतिम है अमाउंट ऑफ सबस्टेंस यानी कि पदार्थ की मात्रा, ठीक है। सातवां क्या है पदार्थ की मात्रा, और पदार्थ की मात्रा का मात्रक क्या होता है मोल होता है। तो इस तरह से सात हो गए, सात मात्राएं उनके मात्रक लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता और पदार्थ की मात्रा, ठीक है। इन्हीं से मिलाकर बाकी जितने भी मात्रक बने हैं, जितने भी क्वांटिटीज फिजिकल क्वांटिटीज बनी है वो सभी इसी से बनी हैं, इन्हीं सातों में, ठीक है। तो हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले, जैसे कि मान लो अगर हम छोटी सी एक बात करें क्षेत्रफल की, ठीक है, क्षेत्रफल, अगर हम क्षेत्रफल की बात करते हैं तो क्षेत्रफल का मतलब क्या होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, ठीक है, क्या होता है लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, ठीक है। अच्छा, लंबाई का मात्रक क्या है, लंबाई, ठीक है, तो लंबाई का मात्रक क्या हो गया मीटर हो गया, ठीक है। चौड़ाई, इसका भी, ये भी तो लंबाई ही होती है। क्षेत्रफल की बात करें तो मान लो ये क्षेत्रफल है, ठीक है, यहाँ पर जो लंबा वाला है उसे लंबाई कर दिए, जो छोटा वाला है उसे हमने चौड़ाई कर दिया, सिंपल। तो इन्हीं लंबाई और चौड़ाई दोनों क्या है, एक लंबाई ही है, तो उसी लंबाई का जो मात्रक होता है क्या होता है मीटर होता है। तो इस तरह से हमारे पास सिर्फ सात मूल राशियाँ होती हैं और उन सात मूल राशियों से बाकी सभी राशियाँ बनी होती हैं, ओके। अच्छा, अब देखो कुछ राशियाँ ऐसी होती हैं जिनमें सिर्फ परिमाण होते हैं, परिमाण का मतलब सिर्फ नंबर्स होते हैं, ठीक है, उनमें कोई दिशा नहीं होती। और कुछ ऐसी राशियां होती हैं जिनमें परिमाण भी होता है और साथ में दिशा भी होती है। तो ऐसी राशियां जिनमें केवल परिमाण होता है, ठीक है, ऐसी राशियां जिनमें केवल परिमाण होता है, ठीक, और दिशा नहीं होती, उन्हें क्या कहते हैं, अदिश राशियां कहते हैं, ठीक है। दिशा अगर नहीं हो, सिर्फ परिमाण हो, तो उसे क्या कहेंगे, अदिश राशियां कहते हैं। क्या कहते हैं, स्केलर्स कहते हैं। क्या कहते हैं, स्केलर, ठीक है। इन्हें क्या कहते हैं, अदिश राशियां कहते हैं। तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। मुझे पता है पहला क्वेश्चन आप सबको आ रहा होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अच्छा यहाँ पर देख लिए तो राशियाँ कितने तरह की हो गई, दो। एक तो हो गई सदिश राशियाँ और दूसरी कैसी हो गई, अदिश राशियाँ, ठीक है। जो सदिश राशियाँ हैं उनमें क्या होता है, परिमाण भी होगा और साथ में परिमाण भी है और साथ में क्या है, उसमें दिशा भी है। तो जिसे परिमाण भी हो और दिशा भी हो, दोनों हो, उसे क्या कहते हैं, सदिश राशियाँ। अच्छा एक चीज यहाँ पर ध्यान रखना कि जो सदिश राशियाँ होती हैं ना, उनमें जो दिशा होती है वह चेंजेबल होती है। जब भी दिशा ऐसी हो कि जो कभी ना चेंज हो सके, जब दिशा ऐसी हो कि जो कभी चेंज नहीं हो सके, ठीक है, एक निश्चित दिशा हो, तो वह राशि अदिश हो जाती है। एक चीज हमेशा इस बात को ध्यान में रखना कि जब भी दिशा कभी ना चेंज होने वाली हो तो वह राशि क्या हो जाएगी, अदिश राशि हो जाएगी, ठीक है। जैसे कि एक एग्जाम्पल ले लो, दाब, ठीक है, यहाँ पर दिया हुआ है दाब। दाब क्या है, एक अदिश राशि है। जबकि अगर हम बात करें दाब बराबर, दाब बराबर क्या होता है, यहाँ से आपको दिख रहा होगा दाब, दाब बराबर क्या होता है, बल बटा क्षेत्रफल, ठीक है, यही होता है ना, दाब बराबर बल बटा क्षेत्रफल। लेकिन बल क्या है, बल क्या होता है, द्रव्यमान गुणे त्वरण, ठीक है। यहाँ पर देखो बल क्या मतलब क्या हो जाता है, द्रव्यमान गुणे त्वरण, ठीक है। अब द्रव्यमान क्या है, एक अदिश राशि है। द्रव्यमान क्या है, अदिश राशि है। द्रव्यमान में कोई भी दिशा नहीं होती। लेकिन जब हम बात करते हैं त्वरण की, तो त्वरण क्या है, एक सदिश राशि है, ठीक है। तो त्वरण क्या हो गया, एक सदिश राशि हो गई। लेकिन यहाँ पर अच्छा त्वरण क्या होता है, वेग परिवर्तन की जो दर होती है उसे हम त्वरण कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वेग में जो परिवर्तन हो रहा है ये एक दिशा में हो रहा है। क्यों? क्योंकि जो वेग होता है, वेग क्या होता है, वेग भी एक सदिश राशि है, ठीक है। तो यहाँ से समझना शुरू करो। तो यहाँ पर क्या हुआ कि बल क्या हो गई, एक सदिश राशि हो गई। अब यहाँ पर आया क्या, क्षेत्रफल। क्षेत्रफल क्या होती है, एक अदिश राशि होती है, ठीक है। क्षेत्रफल क्या है, अदिश राशि है। लेकिन इन दोनों से बन रहा है दाब, और दाब क्या है, एक अदिश राशि है। क्यों अदिश राशि है? क्योंकि जब हम किसी भी चीज़ को दबाओ, किसी भी चीज़ पर, जैसे कि अगर ऐसे जहाँ भी बैठे हो, मोबाइल है आपके पास ना, मोबाइल पर ही दबाव लगाओ, तो दबाव किधर जाएगा, जिधर बल लगा है उसके लंबवत, ठीक है। दाब का, दाब की जो दिशा होगी वो क्या होगी, जो इधर आप बल लगा रहे हो तो जो पृष्ठ है, मतलब जिस पर आप बल लगा रहे हो उसमें वो एक पृष्ठ भाग होगा ना, उस पृष्ठ के लंबवत होगा। हमेशा ही दबाव कहाँ होगा, लंबवत होगा। तो जब ऐसा हो कि दबाव में या फिर किसी में अगर जो दिशा है वो सदैव एक ही रहे, दिशा में परिवर्तन न हो, तो वह राशि कैसी होती है? अदिश राशि होती है। I hope आप इसको समझ गए होंगे कि दाब क्यों अदिश राशि है। जैसे आप ये कह सकते हो कि दाब अगर बल है, बल क्या है, एक सदिश राशि है, क्षेत्रफल क्या है, अदिश राशि है, तो फिर दाब क्या होना चाहिए, सदिश होना चाहिए। लेकिन नहीं, दाब क्या होता है, अदिश होता है। तो आपको वजह जाननी जरूरी थी, इसलिए मैंने आपको वजह बताया कि आगे अगर आप कुछ निकालना चाहो, कोई क्वेश्चन से निकालना चाहो कि आप खुद बनाना चाहो उसको, तो आप बना लोगे कि वो कौन सी राशि हो सकती है। ठीक है, आगे बढ़े इसके साथ ही अगले क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पर कुछ हमने आपको अभी बताए थे, लो यहाँ पर तो ऐसे बताया कि सब भूल ही सकते हो। हाँ देखो यहाँ पे जो अदिश राशियाँ वे क्या हैं, चाल, दूरी, द्रव्यमान, चाल, दूरी, द्रव्यमान, आयतन, समय, ताप, कार्य, विद्युत धारा, दाब और ऊर्जा। इनके साथ और भी बहुत सारे राशियां हैं जो क्या कहलाती हैं, अदिश राशियां कहलाती हैं। इनमें क्या होती है, दिशा नहीं होती है, सिर्फ और सिर्फ परिमाण होता है। ठीक है, तो आप इनको याद कर सकते हो ना, चाल, दूरी, द्रव्यमान, आयतन, समय, ताप, कार्य, विद्युत धारा, दाब, ऊर्जा। ठीक, ऐसे याद कर लो। उसके बाद आती हैं सदिश राशियां। सदिश राशियां जिनमें परिमाण और दिशा दोनों हैं, तो इसमें क्या हो गया, वेग, बल, संवेग, त्वरण, विस्थापन, रेखीय संवेग, कोणीय वेग, कोणीय संवेग। तो याद रखो जहां भी संवेग होगा, ठीक है, जहां भी संवेग होगा, जहां भी वेग होगा, ठीक है, वेग और संवेग जहां भी होंगे वे क्या हो जाते हैं, वे सभी सदिश राशियां होती हैं। ठीक है, उसके बाद चुंबकीय आघूर्ण, चाल प्रवणता। वैसे अगर हम बात करें सिर्फ चाल की, तो चाल क्या होती है, अदिश राशि होती है, लेकिन जब चाल प्रवणता की बात करेंगे तो ये सदिश राशि है। ताप, ताप क्या होता है, अदिश राशि है, ठीक है, और ये मूल राशि है, मूल राशि है ना ताप, लेकिन जब ताप प्रवणता की बात करेंगे तो सदिश राशि है। विद्युत द्विध्रुव यह क्या है, सदिश राशि है, जबकि विद्युत धारा अदिश राशि है। ठीक है, आघूर्ण एक क्या है, सदिश राशि है। विद्युत धारा घनत्व, ये तीनों एक में है। विद्युत धारा अदिश राशि होती है, लेकिन विद्युत धारा घनत्व क्या है, सदिश राशि है। विद्युत धारा भी अदिश राशि है, घनत्व भी अदिश राशि है, लेकिन विद्युत धारा घनत्व क्या है, सदिश राशि है। आया समझ में इतना? आगे बढ़े अगले टॉपिक की ओर, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि नहीं है? तो ये क्वेश्चन पूछा है कि इनमें से कौन सी सदिश राशि नहीं है। तो अभी हमने कहा था कि क्या है, कार्य। कार्य का मतलब क्या होता है, कार्य का मतलब क्या होता है, कार्य को आप मापोगे कैसे? सबसे पहली बात, कार्य को आप मापोगे कैसे, क्या क्या होता है कार्य?
बल गुणे विस्थापन। कार्य क्या होता है? बल गुणे विस्थापन होता है, ठीक है, ठीक। तो अब जो बल है, ठीक, ऐसा समझो, जो बल है वह क्या है, बल, बल क्या होता है? एम ए, ठीक है, क्या होता है? एम ए, और एम का मतलब क्या होता है? मास, और ए का मतलब एक्सेलरेशन यानी कि त्वरण। जो किसी पदार्थ का जो द्रव्यमान है और जो त्वरण है, ठीक है, इनका जो गुणनफल होता है वह क्या होता है? बल होता है, ठीक है। तो इसमें क्या है? परिणाम भी है और दिशा भी है, तो यह क्या हो गया? एक सदिश राशि हो गई। तो बल तो सदिश राशि हो गई। अच्छा, इसमें वेग है तो वेग क्या हो गया? यह भी सदिश राशि हो गई। तो यहाँ पर इन दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन है, यह दोनों मल्टीप्लिकेशन क्या हो रहे हैं? एक तरह से दोनों सदिश हैं। तो जब दो सदिश राशियों में मल्टीप्लिकेशन होता है तो इस गुणन को कहते हैं अदिश गुणन। क्या कहते हैं? अदिश गुणन कहते हैं। जब भी F into जो विस्थापन है, ठीक है, विस्थापन को हम D से डिनोट करते हैं ना, तो जब भी बल गुणे विस्थापन को करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा? एफ डी कॉस थीटा आता है, ठीक है। जैसे कि मान लो आप बल लगा रहे हो, कोई कार्य कर रहे हो, अब कार्य आपने किया, एक कार्य में क्या होती है? बल होती है, साथ में गति होती है। अगर मान लो आप दीवार पे धक्का दे रहे हो, दीवार पे धक्का दे रहे हो, तो तब तक कार्य नहीं माना जाएगा जब तक कि वो दीवार अपनी जगह से हिल ना जाए, ठीक है। तो कार्य तभी माना जाएगा जब उसमें वेग हो, और वेग क्या हो? आगे की ओर बढ़ रहा हो या पीछे की ओर, निगेटिव हो पॉजिटिव हो, कुछ भी होना चाहिए, ठीक है, तो फिर वो कार्य है। अगर जीरो है, ठीक है, जैसे कि अगर हमने कॉस थीटा लगाया, ठीक है, कॉस 90, अगर थीटा का मान 90 डिग्री हो, जैसे एफ डी कॉस 90 डिग्री, ठीक है, तो यहाँ पे 90 डिग्री, कॉस 90 डिग्री का मान क्या होता है? जीरो होता है। तो यहाँ पर एफ डी कॉस थीटा का मान क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा, ठीक है, पूरा का मान कितना हो गया? जीरो हो गया। तो यहाँ पर कोई भी कार्य नहीं हुआ। तो मतलब कि अगर आप कोई सामान लेके जा रहे हो, ठीक है, अगर मान लो कोई कूली है, ठीक है, और वो सामान कहाँ लेके जा रहा है? अपने सर पे, ठीक, अपने सर पे अगर सामान रख के लेके जा रहा है तो यहाँ पर कॉस थीटा का मान कितना होगा? 90 डिग्री होगा, ठीक है। कॉस थीटा का मान कितना हो गया? 90 डिग्री हो गया। तो ऐसे में जो कार्य होगा वो क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। कार्य क्या होगा? जीरो होगा। तो जब भी हम दो सदिश राशियों का गुणन कर रहे हैं तो यहाँ पर वह इस गुणन को कहते हैं अदिश गुणन, ठीक है, क्या कहेंगे? अदिश गुणन। तो यहाँ पर दो वेक्टर क्वांटिटी में गुणा हो रहा है तो इसलिए जो राशि मिलेगी वह राशि क्या होगी? अदिश राशि होगी। यही वजह है कि जो कार्य है वह क्या है? अदिश राशि है। समझ में आ गया ना? क्योंकि वजह जानना जरूरी है, मैं इसलिए आपको इतना डिफाइन करके बता रही हूँ, नहीं तो मैं ऐसे भी इसको बता सकती कि कार्य क्या होगा, एक अदिश राशि है, लेकिन आपको ये जानना जरूरी है कि क्यों है, ठीक है, ताकि आप कभी भूल ना सको।
विस्थापन के बारे में आप जानते ही हो, ठीक है, तो जो विस्थापन में भी दिशा होती है और जो वेग है उसमें भी दिशा होती है, ठीक है। तो अगले की ओर बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा I hope. अगला देखिए, कौन सी एक सदिश राशि है? निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि है? तो उष्मा, उष्मा में कोई दिशा होती है क्या? नहीं होती है, तो ये क्या है? अदिश राशि है, ठीक है। उसके बाद ठीक ऐसे ही कार्य के बारे में अभी पिछले में हमने जान लिया कि कार्य क्या होती है, एक अदिश राशि है। समय, समय एक मूल राशि है जो कि अदिश राशि है, ठीक है। अब बचा का क्या? कोणीय गति। तो गति जहां भी होगी, गति जहां भी होगी, गति, वेग, विस्थापन, यह जहां भी होगा वह राशि कैसी होगी? सदिश राशि होगी। आ गया समझ में? तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित भौतिक राशियों पर विचार कीजिए। ऊर्जा, शक्ति, दाब, आवेग, तापमान, गुरुत्वीय विभव, उपर्युक्त में से कौन सी सदिश राशियां हैं? राशियां राशियां हैं, कौन सी हैं? तो यहाँ पर देखो, ये क्या हो गया, क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ, एक सेकंड। हम्म, देखो यहाँ पर क्या है, अगर हम बात करें यहाँ ऊर्जा की, तो ऊर्जा क्या होती है? एक अदिश राशि है। ऊर्जा के बारे में हम जानते हैं कोई दिशा नहीं है, तो क्या हो गया? ऊर्जा अदिश राशि हो गई, ठीक है। लेकिन हमें तो ऑप्शन देखना होगा ना, क्योंकि हम ऑप्शन के अकॉर्डिंग ही कर सकते हैं। ऑप्शन में देखो यहाँ पर दिया हुआ है दाब, ठीक है, क्या है? दाब। और दाब का क्या मात्रक होता है? एफ अपान ए, ठीक है। एफ अपान, इसका मतलब सॉरी सूत्र क्या होता है? एफ अपान ए होता है। आरोपित लंबवत बल, और इसमें क्या होता है? दाब की दिशा पृष्ठ के सदैव लंबवत होती है। जिस पर भी आप दाब लगा रहे हैं तो यहाँ पर अगर ऊपर से नीचे की तरफ आपने दाब लगाया तो यह इसका पृष्ठ हुआ, ठीक है, यह इसका पूरा पृष्ठ है, तो इस पृष्ठ के लंबवत होगी, हमेशा कैसी होगी? पृष्ठ के लंबवत होगी, तो यह कभी बदल नहीं सकती, तो इसलिए दाब क्या हो गया? एक अदिश राशि हो गई। तो जहां भी दाब है उसको कट कर दो फिर, ठीक है। उसके बाद बाचा गुरुत्वीय विभव, तो जो गुरुत्वीय विभव होता है वह ऑलरेडी क्या है? एक अदिश राशि, गुरुत्वीय विभव भी अदिश राशि है, ठीक है, तो यह भी नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद क्या बचा? आवेग। तो आवेग क्या होता है? एक सदिश राशि होती है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो गया? बी। अच्छा, इसके साथ ही मैं आपको सोच रही हूँ थोड़ा सा और कुछ बता दूँ, जैसे कि अगर अभी हमने बात की थी त्वरण की, ठीक है, इसकी थोड़ी सी बीमा मैं आपको बताना चाहती हूँ, क्योंकि बीमा याद रहेगी तो ज़्यादा सही रहेगा। हो सकता है कभी ऐसा हो कि आपसे बीमा पूछ दिया जाए या फिर एसआई यूनिट जो है वह पूछ लिया जाए, ठीक है। तो जैसे कि सबसे पहले हमने आपसे एक एक क्वेश्चन को लेते चलते हैं पीछे से, ठीक है। I hope यहाँ तो इसमें नहीं है, अगला क्वेश्चन है तो यहाँ पे, यहाँ पर देखो सबसे पहले है कार्य, ठीक है। तो कार्य का मतलब क्या होता है? बल गुणे विस्थापन। कार्य का मतलब क्या है? बल गुणे विस्थापन, ठीक है। तो यहाँ पर इसका एसआई यूनिट क्या होता है? न्यूटन मीटर। क्या होता है? न्यूटन मीटर, ठीक है, न्यूटन मीटर। ये क्या है? कार्य का एसआई मात्रक होता है, ठीक है। और सीजीएस पद्धति में इसका मात्रक क्या होता है? सीजीएस पद्धति में इसका मात्रक होता है डाइन, याद करते चलना, ठीक है। तो न्यूटन मीटर या डाइन, न्यूटन मीटर एसआई पद्धति में और डाइन क्या है? सीजीएस पद्धति में, ठीक है। अच्छा, जब हम न्यूटन को चेंज करते हैं, अगर एकदम सिंपल, अगर मूल मात्रक में इसको हम चेंज करें, मूल मात्रक में, तो यह क्या होगा? न्यूटन का मतलब क्या हो गया? किलोग्राम, ठीक है, kilogram metre square per second square, ठीक है। ये क्या होता है? अगर इसे मूल मात्रक के रूप में चेंज करते हो, kilogram metre square per second square, इसको क्या कहते हैं? न्यूटन मीटर कहते हैं, ठीक है। तो यह क्या हो गया? कार्य का मात्रक हो गया। अगला देख लेते हैं, इसके बाद दूसरा हम देखते हैं, दूसरा क्या है? बल, ठीक है। तो बल का मतलब क्या होता है? बल का मतलब होता है परिमाण, ठीक है। इसमें क्या होता है, सॉरी परिमाण करें, इसमें क्या होता है, आ, क्या होता है? मास इंटू एक्सेलरेशन, यानी द्रव्यमान, हाँ द्रव्यमान गुणे त्वरण, ठीक है। तो द्रव्यमान का मतलब क्या हो जाएगा? किलोग्राम। जो द्रव्यमान होता है उसका एसआई मात्रक क्या है? किलोग्राम। तो यहाँ पर क्या हो गया? किलोग्राम, ठीक है, किलोग्राम, ठीक है। उसके बाद त्वरण, त्वरण का क्या होता है? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। इसका kilogram metre per second square हो गया। अब इसको चेंज करो तो kilogram metre per second square, इसको क्या कहते हैं हम? न्यूटन। क्या कहते हैं? न्यूटन। तो जो बल है उसका एसआई मात्रक क्या हो गया? न्यूटन हो गया। क्या हो गया? न्यूटन। याद रहेगा ना, kilogram metre per second square, इसको क्या कहते हैं? न्यूटन कहते हैं, ठीक है। और इसी बल में किसका मल्टीप्लिकेशन हो रहा है? विस्थापन का। किसका मल्टीप्लिकेशन हो रहा है? विस्थापन का। और विस्थापन को क्या कहते हैं? एक दूरी है और दूरी को क्या कहेंगे? मीटर, ठीक है। तो दूरी का मात्रक हो गया मीटर। दूरी क्या है? एक लंबाई है, लंबाई का मात्रक मीटर। तो न्यूटन, ठीक है, न्यूटन मीटर क्या हो जाता है? न्यूटन मीटर। कार्य का मात्रक क्या हो जाता है? Newton metre. और जो बल है उसका क्या होता है? न्यूटन, ठीक है। यहाँ से समझ में आ रहा है ना कहाँ से क्या बन रहा है। अगला देखो, अगला है विस्थापन। विस्थापन का मतलब क्या हो गया? सिर्फ एक लंबाई है और लंबाई का मतलब हो गया मीटर। उसके बाद अगला आता है वेग। और अब आप समझ गए होंगे कि वेग क्या होता है। आपको वेग पता है ना?
एक निश्चित समय में चली गई दूरी को, एक निश्चित समय में चली गई दूरी को वेग कहते हैं, लेकिन वो दिशा भी होती है। एक निश्चित समय में निश्चित दिशा में चली गई दूरी को क्या कहेंगे? वेग कहेंगे, ठीक है। तो अब आप मुझे जरा बता दो कि वेग का क्या होता है, क्या होता है वेग का? अगर हम एसआई यूनिट कहें तो क्या होगा? दूरी है तो मीटर, और टाइम भी लग रहा है, एक निश्चित समय लग रहा है तो क्या हो गया? मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो जो चाल होती है और जो वेग होता है, दोनों का जो मात्रक है वो क्या है? मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अगला, इतना समझ में आ गया आपको? एसआई यूनिट सबकी आ गई आपको समझ में? अच्छा, यहीं से आप बना सकते हो, जैसे कि यहाँ पर है किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, इसको इसको आप आराम से चेंज कर सकते हो ना बीमी राशि में। बीमी राशि आपको चेंज करना आता ही होगा, I hope आप कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। और बीमी राशि I hope पूछेगा भी नहीं, ईजिली कर लोगे, लेकिन इसमें हम आपको बताने की कोशिश करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें से कौन सी राशि सदिश राशि है? ठीक है, सदिश राशि कौन सी है? तो दाब, दाब क्या है? अदिश राशि है, तो ये होगा नहीं, ठीक है। ऊर्जा, ऊर्जा क्या है? अदिश राशि है, होगा नहीं। कार्य, कार्य भी एक अदिश राशि है, तो ये भी नहीं होगा। बच गया क्या? संवेग। तो संवेग क्या है? एक सदिश राशि है। संवेग क्या होता है? जब भी कोई वस्तु जा रही है, ठीक है, कोई भी वस्तु है, तो उसमें वेग में उसमें कोई जो परिवर्तन है तब तक नहीं होगा जब तक कि उस पर बाह्य बल न लगे। जब तक कि किसी वस्तु, गतिमान वस्तु में बाह्य बल नहीं लगता, उसकी स्थिति में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है। द्रव्यमान जो होता है, द्रव्यमान और इसमें वेलोसिटी, द्रव्यमान इंटू जो वेलोसिटी होती है उसी को क्या कहते हैं? संवेग कहते हैं। संवेग संरक्षण का नियम कभी-कभी पूछा जाता है कि संवेग संरक्षण का नियम क्या होता है। तो जब भी कोई वस्तु जा रही है, ठीक है, तो क्या होगा, हम जानते हैं ना क्रिया प्रतिक्रिया का नियम होता है। तो मान लो जैसे कि एक कोई बंदूक है, ठीक, बंदूक है, और इस बंदूक से एक गोली निकली और गोली क्या हुई, आगे की तरफ बढ़ी। तो यहाँ पर क्या है, पहले तो इसका जो वेलोसिटी थी जीरो थी, अभी क्या हुई, जब गोली निकली तो वेलोसिटी बढ़ी, और जब भी उसका वेग बढ़ा तो उसने क्या किया, पीछे की ओर प्रतिक्रिया दी, ठीक है, पीछे की ओर प्रतिक्रिया दी। तो ये क्रिया प्रतिक्रिया, जो प्रतिक्रिया का नियम है उसके अकॉर्डिंग क्या होगा, उसने एक दबाव पीछे की ओर लगाया, ठीक है। तो इसका पहले तो इसका आगे बढ़ा, जब गोली बाहर निकली इसका संवेग बढ़ा, संवेग बढ़ा ना, मॉस तो उतना ही है लेकिन इसका वेग बढ़ा। तो जब जो द्रव्यमान और वेग है उसका गुणनफल संवेग है, तो यहाँ पर जो द्रव्यमान था उसमें एक वेग बढ़ा और वस्तु जो गोली थी वह आगे की ओर बढ़ी, ठीक है। तो जैसे ही वो आगे बढ़ी तो उसने बंदूक पर पीछे की ओर धक्का दिया, ठीक है, पीछे की ओर धक्का दिया। तो यहाँ पर पीछे की तरफ इसका भी संवेग बढ़ा, जो बंदूक है उस पर भी पीछे की ओर संवेग बढ़ा, और जैसे ही पीछे की ओर संवेग बढ़ा तो जो भी गोली चला रहा होगा उसको धक्का लगेगा, ठीक है। इसीलिए जब भी बंदूक चलाते हैं, कहीं भी आप देखते हो कि जब भी कोई रिवाल्वर या बंदूक चला रहा हो तो क्या उसको जोरों से पकड़े होता है, या फिर जो बड़ी वाली होती है जो बंदूक है उसको क्या कहते हैं, कंधे पर रख के चलाते हैं, मतलब पूरी टाइटली पकड़े रहते हैं, क्योंकि अगर आपने टाइटली उसे नहीं पकड़ा तो आप भी गिर जाएंगे, ठीक। तो यहाँ पर यही होता है संवेग संरक्षण का नियम। दूसरा एग्जाम्पल, जैसे कि यहाँ पर संवेग क्या है, संरक्षित है ना, तभी तो उसमें पीछे की ओर उसने धक्का दिया, जितना धक्का उसने पीछे की ओर दिया। अब चूंकि क्या होता है कि गोली बड़ी छोटी सी होती है, ठीक है, बहुत ही छोटी सी गोली है, तो उसका जो संवेग लगा यहाँ पर बंदूक के ऊपर तो वह कम लगेगा, इसीलिए भारी बंदूक का यूज किया जाता है। बंदूक जितनी हल्की होगी, जितनी ज़्यादा बंदूक हल्की होगी, जो चला रहा है ना उसको उतनी तेज चोट लगेगी, क्योंकि वो उतना ज़्यादा पीछे जाएगी, चोट उतनी ज़्यादा लगेगी, ठीक है। अच्छा दूसरी चीज़ समझो, अगर जैसे कि ऊपर से कोई वस्तु नीचे गिर रही है, ठीक है, कोई वस्तु नीचे गिर रही है, तो द्रव्यमान तो उसका नियत है, द्रव्यमान तो नहीं बदल सकते। अब क्या हो रहा है, उसका वेग बढ़ रहा है, जितनी जैसे जैसे वो नीचे आएगी ना उसके वेग में परिवर्तन होगा, वेग में परिवर्तन होगा, वेग में वृद्धि होगी, संवेग उतना ही है, तो यहाँ संवेग बढ़ेगा तो वह क्या करेगी, जो पृथ्वी है ना, यहाँ पर जो पृथ्वी है उस पृथ्वी को भी ऊपर की ओर खींचेगी, ठीक है। वह ऊपर से नीचे आ रही है और नीचे से पृथ्वी को अपनी ओर खींच रही है, लेकिन चूंकि पृथ्वी का द्रव्यमान बहुत ज़्यादा है और उसके मामले में कोई भी वस्तु बहुत छोटी है, तो पृथ्वी की जो उसके ऊपर गति है वह क्या हो जाएगी, वह नगण्य हो जाती है, पता नहीं चलता ना कि पृथ्वी को वो खींच रही है। तो यहाँ पर भी संवेग संरक्षण का नियम दिखाई देता है। आपको इस चीज़ समझ में आ गई कि संवेग संरक्षण का नियम क्या है और क्या है सदिश राशि, क्यों है संवेग। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, इसमें से कौन सी राशि है जो कि सदिश नहीं है, ठीक है, कौन सी राशि सदिश नहीं है। तो यहाँ पर देखो जो वेग है वह क्या है, एक सदिश राशि है, ठीक है, विस्थापन भी सदिश राशि है, बल क्या है, सदिश राशि है, लेकिन आयतन क्या है, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, यहाँ पर कहीं भी सदिश राशि ये नहीं है, इसमें कोई भी इसकी जरूरत नहीं है कि दिशा भी हो, ठीक। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के, निम्न में से कौन सी सदिश राशि है, तो सदिश राशि कौन सी है, चाल, इसमें कोई सदिश राशि नहीं है, ठीक है। समय, यह भी अदिश राशि है, दूरी, यह भी अदिश राशि है, विस्थापन क्या है, एक सदिश राशि है, ठीक। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, बल का एसआई मात्रक क्या है। तो देखो बल का एसआई मात्रक क्या है, बल, बल का मतलब क्या होता है, बल का मतलब क्या होता है, जल्दी से बता दो, बल का मतलब क्या होता है, याद करो, बोलो जल्दी, बल का मतलब क्या होता है।
एम ए, ठीक है, मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक है, द्रव्यमान गुणे त्वरण। बल का मात्रक क्या है? द्रव्यमान गुणे त्वरण। द्रव्यमान का मतलब क्या होता है? किलोग्राम, एसआई मात्रक क्या है? किलोग्राम। त्वरण का मतलब क्या होता है? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। क्या होता है? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो ये टोटल क्या हुआ? किलोग्राम मीटर और सेकेंड को अगर हम ऊपर ले जाएं तो second to power minus two, यही हुआ ना ऊपर। तो इसको पूरा मिला के अभी पीछे हम बताए भी थे कि जो बल का मात्रक है वो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा बल का मात्रक? न्यूटन। तो बल का मात्रक क्या होता है? न्यूटन हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखो, अच्छा यहाँ पर एक वर्ड दिया, पास्कल दिया था ना, हाँ पास्कल। पास्कल किसका मात्रक है? पास्कल किसका मात्रक है? दाब का। जो दाब होता है, दाब बराबर क्या होता है? बल गुणे क्या होता है? बल बटा क्षेत्रफल। दाब बराबर क्या हुआ? बल बटा क्षेत्रफल। और बल बटा क्षेत्रफल का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर, इसका मतलब ये समझ लो, यहाँ पर ये बल का मात्रक दिया हुआ है ना, kilogram, kilogram metre per second square, ठीक है। यहाँ पर ये बल का मात्रक दिया हुआ है और इसमें अब क्या है? क्षेत्रफल। क्षेत्रफल का मतलब क्या होता है? क्या होता है क्षेत्रफल का मतलब? यहाँ पर जो मीटर है वो टू टाइम्स आ जाएगा। यहाँ पर ऐसे समझो, इसको, इसको ऐसे हो गया, अब समझ में आ रहा होगा। ये सबसे अच्छा तरीका होता है याद दिलाने का, ठीक है। तो बल, ठीक है, यहाँ बल का मात्रक है kilogram metre per second square और यहाँ पर मीटर स्क्वायर, यही होता है एरिया का ना। तो यहाँ से एक स्क्वायर कटा, ये एक कट गया और अब क्या बचा? Kilogram metre minus one second minus two, और इसका मतलब होता है पास्कल। क्या मतलब होता है इसका मतलब? पास्कल, ठीक है। तो पास्कल किसका है? दाब का, ठीक है, बल बटा क्षेत्रफल। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। दाब के एसआई मात्रक को क्या कहते हैं? ये तो आगे क्वेश्चन आ जा रहा है वही वाला। तो दाब का जो एसआई मात्रक क्या है? पास्कल है। और पास्कल कहाँ से आया था? न्यूटन, ठीक है। न्यूटन मतलब क्या था? न्यूटन बल, बल का जो मात्रक था वो था न्यूटन। और जब हम बात कर रहे हैं दाब की तो न्यूटन बल बटा क्षेत्रफल, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर या फिर newton metre to power minus two, और इसको क्या कहते हैं? पास्कल, ठीक है। आगे समझ में, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या है? तो आवृत्ति का मतलब क्या है? फ्रीक्वेंसी। आवृत्ति मतलब क्या हो गया? फ्रीक्वेंसी। और फ्रीक्वेंसी का एसआई मात्रक पूछ रहा है, तो फ्रीक्वेंसी क्या होती है?
जो भी तरंगे उत्पन्न हो रही हैं, ठीक है, जो भी तरंगे उत्पन्न हो रही हैं, तो एक टाइम के अंतर्गत जितनी बार वो तरंगे उत्पन्न होंगी, एक एकांक समय में तरंगों की जो संख्या है वह संख्या क्या कहलाती है? वह संख्या कहलाती है आवृत्ति। एक सेकंड में, ठीक है, एक सेकंड में जो तरंगों की संख्या है, ये पूरी तरंग हो गई, ठीक है, तो यह जो पूरी तरंग है एक सेकंड में जितनी बार जाएगी उसे क्या कहेंगे? आवृत्ति कहेंगे। अच्छा, आवर्त क्या काल क्या होता है? यहाँ पर ये पूछ रहा है कि एक, यहाँ पर आवृत्ति क्या है, एक सेकंड में जितना जा रहा है, ठीक है। आवर्त क्या काल क्या होगा? एक साइकिल को पूरा होने में जितना टाइम लगे, ठीक है, एक साइकिल को पूरा होने में जितना टाइम लगे वह आवर्तकाल है। और जब वो टाइम जब बताए, जब टाइम बताए तो आवर्तकाल, ठीक है, और जब संख्या बताए तो आवृत्ति। तो जब एक संख्या में, मतलब एक सेकंड में जितनी साइकिल जाए, एक साइकिल है ना, जो जितनी साइकिल पूरी हो जाए उसे क्या कहेंगे? आवृत्ति कहेंगे। और इसको क्या कहते हैं? हर्ट्ज कहते हैं। क्या कहते हैं? हर्ट्ज, ठीक है। तो इसका क्या एसआई मात्रक क्या होता है? हर्ट्ज होता है, साइकिल पर मिनट, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये पूछ रहा है कि वह थर्मामीटर जो 2000 डिग्री सेल्सियस मापने हेतु उपयुक्त हो, तो जो पूर्ण विकिरण पायरोमीटर होता है, पूर्ण विकिरण पायरोमीटर, वह क्या होता है? 2000 डिग्री सेल्सियस तापमान को मापने में प्रयुक्त होता है। तो यह विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है? तो इसे क्या बताना है, तो सबसे पहले हम बताए थे ना कि जो मूल राशियां हैं, तो विद्युत धारा क्या है? एक मूल राशि है, और इसका क्या होगा मात्रक? एम्पियर होगा, ठीक। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ध्वनि की तीव्रता का मात्रक क्या है? तो ध्वनि की जो तीव्रता है उसका मात्रक क्या होता है? डेसिबल होता है। आप जरा मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि कितने डेसिबल से ज़्यादा की ध्वनि को हम शोर कहते हैं, कितने डेसिबल की ज़्यादा की ध्वनि को हम शोर कहते हैं, पहला। और सेकंड जरा हमें ये बता देना कि कितने डेसिबल की ध्वनि लगातार सुनने से हमें बहरापन आ सकता है। दो क्वेश्चन हैं, दोनों अलग-अलग क्वेश्चन हैं। एक, कितने डेसिबल की ध्वनि को हम शोर कहते हैं, दूसरा, कितने डेसिबल की ध्वनि लगातार सुनने से बहरापन आ सकता है, क्योंकि क्वेश्चन कुछ इसी तरह से आते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उष्मा का एसआई मात्रक क्या है? तो जो उष्मा होती है, उष्मा, उसका एसआई मात्रक क्या होता है? मैं इस क्वेश्चन को नहीं बताऊंगी, इतना इजी क्वेश्चन है कि आप इजीली बता सकते हो। क्या बताना चाहते हो? जूल?
तो ठीक है, अगर कह रहे हो आप लोग कि जूल है तो यही सही होगा, ठीक है, ये आप लोग खुद बताना क्या होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसमें से कौन सी एक ऊष्मा की इकाई नहीं है? ओ हो हो, कौन सी है जो कि ऊष्मा की इकाई नहीं है? Kilo calorie, calorie, kilo joule. Option बताएं कि ना बताएं? हम्म, इसे भी रहने देते हैं क्योंकि पीछे ही तो है। जैसे ही उष्मा पढ़ोगे ना आपको ये समझ में आ जाएगा, ठीक। तो हम नहीं बताएंगे क्योंकि उष्मा तो ऑलरेडी एक चैप्टर है और इसको आप थोड़ा सा पढ़ लोगे तो वो चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक। तो आगे बढ़ते हैं। अगला, ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या है? ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है? तो ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है? वाट। कितने वाट की एनर्जी है, ठीक है। तो जो भी एनर्जी आ रही है उसका क्या हो गया? वाट, ठीक है। ऊर्जा, ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या हो गया? वाट हो गया। अगला क्वेश्चन, त्वरण का एसआई मात्रक क्या होता है? तो त्वरण का मतलब क्या होता है? मीटर, एक दूरी जो, सॉरी, वेग बटा समय, ठीक है। जो त्वरण है वो क्या है? वेग बटा समय है। तो क्या होगा इसका? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। क्या होगा? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होगा, ठीक है। अगला, केल्विन मापने की इकाई क्या है? केल्विन किसको मापने की इकाई है? तो सबसे पहले हमने आपको ये बताया था कि केल्विन किसको मापने की इकाई है। तो सबसे पहले तो ये बना लो कि एक मूल मात्रक है। केल्विन क्या है? मूल मात्रक है। और किसको मापती है ये? ताप को, ठीक है। तापमान को मात्रक मापने की इकाई क्या है? वो केल्विन है। ये आप लोग को पता भी होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रतिरोध को मापने की इकाई क्या है? तो प्रतिरोध को मापने की इकाई क्या है? ओम है। बाकी आप मुझे जरा इन तीनों के बारे में कमेंट बॉक्स में बता देना कि फैरड, हेनरी, वेबर ये किनको मापने की इकाई है, क्योंकि ये तीनों ही तीन बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, इसलिए मैं आपसे बोल रही हूँ। एक तो एसएससी, ट्रिपल एससी में पूछा गया था वेबर के बारे में, और हेनरी और फैरड एक किसी एग्जाम में पूछा गया था, मुझे याद नहीं आ रहा है, लेकिन ये सभी पूछे हुए एग्जाम मैंने सुबह देखा था, इन सबको सारे क्वेश्चन मैंने देखे थे, तो आप मुझे ज़रा बता देना। अगला क्वेश्चन है, पार्सेक इकाई है। पार्सेक किसको मापता है? पार्सेक दूरी को, ठीक है। अच्छा जरा इसका मुझे बता देना कि जो पार्सेक है वह उसमें और प्रकाश वर्ष में क्या संबंध है, ठीक है। लाइट ईयर, ठीक है, और पार्सेक, इन दोनों का क्या रिलेशनशिप है ये जरा बताना, ठीक। कुछ होमवर्क आपको भी करना होगा ना, तभी तो आप आगे बढ़ोगे, वरना मैं तो जितना बताऊंगी उतना आप याद कर लोगे बस। तो कुछ खुद से खोजो। अगला आगे बढ़ते हैं, वायु की गति निम्नलिखित में से किसके द्वारा मापी जाती है? तो वायु की गति किससे मापते हैं? एनीमोमीटर से, ठीक है। अच्छा, बैरोमीटर से क्या मापते हैं?
क्या मापते हैं? आंसर आपके पास है। हाइड्रोमीटर से क्या मापते हैं और विंड वेन का क्या काम है, ये आप मुझे बताएंगे। मैं इसलिए नहीं बता रही हूँ क्योंकि अगर मैंने बता दिया तो फिर आपको कुछ बताना ही नहीं पड़ेगा। अगला, डेसिबल इकाई का प्रयोग जिसके मापन में होता है, बताने की ज़रूरत ही नहीं है इसको, तो ज़रूरत है क्या डेसिबल? कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक। डेसिबल अभी पीछे बताए थे। आगे, प्रकाश वर्ष निम्नलिखित की इकाई है, पीछे बता चुके हैं, ठीक। अगला, सापेक्ष आर्द्रता मापी जाती है, तो जो सापेक्ष आर्द्रता है, सापेक्ष आर्द्रता को किससे मापते हैं? हाइग्रोमीटर से, ठीक है। सापेक्ष आर्द्रता को हाइग्रोमीटर से मापते हैं। तो फिर हाइड्रोमीटर, लैक्टोमीटर और पोटेंशियोमीटर का क्या यूज है, ये आप बताइएगा, ठीक है। अगर नहीं बता पाएंगे, आपको लगता है कि नहीं हो पाएगा आपसे, तो फिर हमें वो भी बताइएगा, ठीक। अगला क्वेश्चन, वैद्युत क्षेत्र तीव्रता का मात्रक है, क्या है वैद्युत क्षेत्र तीव्रता का मात्रक? तो वैद्युत क्षेत्र तीव्रता का मात्रक होता है न्यूटन पर कूलाम। क्या होता है? न्यूटन पर कूलाम, ठीक है। इसके साथ ही हमारे 25 क्वेश्चन कंप्लीट हुए और बहुत सारे क्वेश्चन हमने इसके साथ साथ समझ भी लिए हैं, ठीक है। तो आगे हम और सारे क्वेश्चन लेके आने वाले हैं, आप मुझे बताइएगा आप और क्या जानना चाहते हैं इसके बारे में। हाँ, इस टॉपिक से आपका क्या-क्या कन्फ्यूजन बच गया है आप वो मुझे बताइएगा। बाकी टॉपिक तो हम लेके ही आएंगे और कुछ ऐसे ही क्वेश्चन के माध्यम से ही हम सारे क्वेश्चन करें, मतलब सारे टॉपिक्स को क्लियर करने वाले हैं। तो thank you for watching my video, और वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना।